दोस्तों गिरी टूलर के इस फ्लैटफॉर्म पे आपका बहुत बहुत सुआ गया था इस वीडियो के अंदर मैं बदाने जा रहा हूँ कि आपको ब्रीफ कोशन जो आने वाला है तो उसमें आपको कौन से कोशन को अटेम करना है जिससे आपको मिलेंगे पूरे के पूरे मार कि हिस्ट्री में आपको पता है कि आप फूल मार्म से चाहिए आपका राइटिंग नॉर्मल हो कुछ भी हो अगर आप सही लिख रहे है तो आपको पूरा का पूरा मार्स मिलेगा तो दोस्तों जैसे यहाँ पे कुछ कोशन से कभी-कभी यहाँ पे जो लाश वाले कोशन मे आपको यहाँ पे नॉर्मल टू मार्क्स वाले भी कोशन आ सकते हैं या कोई के छोटे कोशन आ सकते हैं तो आपको यह चारो कोशन में से यह डिसाइड करना है कि आपको सपोज यह चारो कोशन समझ में आ रहा है कि चारो कोशन के एंसर आ रहे है बड़ आपको सिलेक्ट व प्लोचार्ट बना सकता हो, ऐसे बना के answer लिख सकता हो, तो जिससे क्या हो जाएगा ये फ्लोचार्ट बना के मेरा answer बाकी लोग के answer के comparison में अलग हो जाएगा तो उस तरह के question को दोस्तों आपको select करना है, ये मस्त देखना कि किसका answer सबसे छोटा हो रहा है at least six point तो होना ही चाहिए three marks के लिए six point दिमाख में बिठा लेना है तो आपको यहाँ पे दो वैसे जबरदस question को आपको select करना है, जिससे आपको यहाँ पे पूरे के पूरे marks मिले तो ऐसे आप अगर systematic लिखोगे तो मिलेगा, अगर आप courses करो कि कहीं पे अगर कुछ types, examples हो types होंगे तो हम ऐसा रिखा सकते flow chart में, जिससे आपको अच्छे marks मिलेंगे इसमें अगर diagram वाले question भी आ सकते हैं तो diagram वाले question को अगर आप सच में 100% अगर आपको पता है कि हाँ यही इसका answer है तो आप diagram के question को attempt करो otherwise मत करो और normal से दो question को systematic attempt करो क्योंकि any two है और आपको मिलेंगे पूरे के पूरे marks तो उमीद करता हूँ कि आपको यह पूरा का पूरा वीडियो समझ में आयोगा, अगर वीडियो आपको लग रहा होगी हमारा effort सच में बहुत अच्छा है तो वीडियो के निचे आप comment कर सकते हैं आप में से जो सबसे अच्छा comment करेगा जरूर मैं उसे पीन करूँगा तो thank you so much दोस्तो लिट से thanks जैहिन दोस्त